हेलो एंड वेल्कम तो अंके चौधर एजूकेशन एड आज की क्लास में गाईज पास्ट यर के कोश्चन्स डिसकस करेंगे चाप्टर जो है वो क्लास 12 का फिजिक्स का एक चाप्टर है जिसका नाम है अल्टरनेटिंग करें आज डिसकस करेंगे आज का पहला सवाल यहां आ जिसमें 100 ओम का आपने एक रजिस्टर लगाया हुआ है जो इंड़क्टर है उसके सेल्फ इंड़क्टेंस की वैल्यू दे रखी है फो डिवाइडर बाई पाई स्क्वार राइट आपने इसको कनेक्ट कर दिया है सीरीज कॉंबिनेशन में एक एसी सोर्स के साथ जिसकी व करना है कितना पावर डिसिपेट हुआ है पूरे सरकेट में 2016 लगा ये कोशन है आई इसका आंसर डिसकस करें अगर मैं आंसर की बात करूँ तो ये मैंने टॉपर शीट सा आंसर उठाया है ताकि आपको क्लारिटी बेटर मिल जाए कि कैसे आंसर को अप्रोच करते हैं गिव हमें नहीं पता है vrms जो की हमारा ac source है वो है 200 वोल्ट और frequency जैसा मैंने आपसे बता है 50 लिख लिया Capistence और हमें impedance निकालना है यानि कि Z और C हमें निकालना है और इसलिए हम यहीं निकालेंगे थीटा की जब हम बात करते हैं यानि कि 5 की बात एंगल की बात कर लेंगे तो वह है 0 डिगरी अब यह चीज ना आपको थोड़ा सा पजल करेगी यानि आपको कैसे पता यह चीज 0 अब जरा यहां पर ध्यान से नोट कीज़ें यहां पर बोला गया है कि current is in the phase with the voltage हैनी कि current और voltage के बीच में जो phase है वो बदल नहीं रहा तो इसलिए आप 5 को क्या बोलोगे 0 डिगरी बोलोगे राइट चलो आगे बढ़ते हैं अब बात यह है कि जब कभी भी current और voltage same phase में होत लिख सकते हो यानी कि resistance जो होता है ना inductance के case में और capacitance के case में हो एक दूसरे के reciprocal होते हैं यह चीज़ आपको पता हो नीचे L की value क्या है 4 pi square तो आप यहां पर L की जगर ध्यान से देखो 4 pi square put कर लिया omega क्या है यह चीज़ आपको नहीं पता अब मैं आपको समझाता हो omega कैसे निकालेंगे omega निकालने का तरीका यहां पर यह है हमारे पास formula होता है v is equal to v not sin omega d omega को आप लिख सकते हो 2 pi divided by time period और आगे आप चाहो इसको लिख सकते हो 2 pi into mu क्योंकि one upon more time period होता है mu अब ध्यान से दरह समझो 2 pi को मैं अपने जगा पर छोटा हूँ और new frequency है इसकी value में 50 hertz लिख सकता हम बिल्कुल तो यहां पर मैं लिख दूँगा 50 hertz यही सेम चीज़ न इस omega की जगा की गई है यहां पर दिख सकते हैं आपको 2 pi into में वही 50 तो यह जो left hand side में सारी values यहां मैं आपको दिखा दिया देखो L की जगा हमने यह डाल दिया और omega की जगा हमने यह डाल दिया अब बारी है इस right hand side की is equal to के sign के बाद जो right hand side में 1 upon c ना दिख सकता आपको 1 upon c अपनी जगा है omega की जगा यहां भी हम सेम चीज put करेंगे अब जब यह सारी value जो हमने put कर लिया तो उसके बाद होगा कैसे आगे solve यह चीज़ आप समझे ज़रा देखें यह पूरी term जो है इसको cut कर देगी एक तो यह तरीका है यह cut करेगी बिल्कुल भी नहीं करेगी यह cross multiply होगा ठीक है ध्यान से समझो ज़रा इस बात क तो यहां पर होगा क्या कि एक पाई से हमने यहां का एक पाई काट दिया और नीचे एक पाई से इधर का एक पाई कट गया यह हम कर सकते हैं ओके अब होगा क्या कि इस 4 को 2 से multiply करा हो यह आ जाएगा आपका 8 50 अपनी जगा पर आजए जाए और यह 2 इंटो में 50 100 होके इस इसको further solve करो C is equal to 2.5 into 10 की पार माइनस 5 फराड तो यह आपके पास जो है वो capacitance की value निकल किया गी इसको microfarad में भी आप convert कर सकते हो यह आपकी हिक्षा है बात करते हैं जड की यानि कि जड क्या होता है impedance होता है इसका formula होता है R square plus में L omega minus 1 upon C omega का whole square अब यहां पे ने L omega जो है व तो मैंने आपको समझा है बराबर होता है reciprocal of C omega के ठीक है यह बात आपको मालूम है तो इस basis पे आप इसको जब आखे solve करोगे तो Z की value निकल के आएगी 100 pi ठीक है 100 ohm sorry अब देखो सारी चीज़े मैं आपको बता रिखी है यहां पे कौन सी value कहां पे क्या put होगी ठीक है तो आ यहां पर आप देख सकते हो resistance यार अब यह भी आपने 100 निकाला है ठीक है यहां पर दे रहता है register sorry यह वाला ठीक है यह तो impedance है यह आपने 100 दिया हूँ आपके question में तो इसका इस्तमाल करो 200 divided by 100 क्या जाएगा आपका 2 current आगे 2 power का formula क्या होता है power का formula होता है V into i into cos 5 ठीक है तो V यहां पर देखो यहां पर नीचे दिख रहा होगा 200 2 से हमने multiply करना है Q क्योंकि 2 हमारा current है और cos 5 अब 5 की value क्या put करोगे 0 degree cos 5 यानि 0 degree यानि 0 degree मतलब 1 तो यह सारी value से 2 के साथ multiply होगी यानि कि 200 multiply by 2 आपका 400 omega आज मेरी थोड़ी तब्रेट ठीक नहीं है तो अगर voice में कोई problem हो please maaf करते ना मुझे आगे बढ़ते हैं and discuss करते हैं दूसरा सवाल यहां आपसे बोला हुआ है कि जब आप AC source के साथ connect करते हो एक idle inductor को show that average power supplied by the source over a complete cycle is 0 तो पूरे cycle के दोरान जो power supply करते हो उस वक्त value जो है वो 0 निकल के आती है अगर answer discuss करें जारा इसका क्या होगा तो देखो मैं अगर पावर की बात करूँ तो जैसे मैं आपको पीछे बताया था current multiply by potential into में cos pi होता है अब idle inductor case में pi की value होती है यानि कि pi की value होती होती है pi by 2 अब सारी value put कर लो देखो जो हमारे पास current होगा होगा average हमारे पास potential होगा average औ pi by 2 यानि कि 90 degree होता है zero तो इस तरीके से आप यहां पर power को zero proof कर पाए अब बात करते हैं अगले part में यहां पर बोला हुआ है कि एक lamp को आपने connect किया है series के अंदर उसमें काईफी सारी चीज़े है जैसे inductor है ठीक है उस AC source के साथ अब आप से यह बोला हुआ है कि क्या होगा उस light के brightness में जब आप key को जो है जो की उस circuit में present है की is plugged in and iron rod is inserted inside the inductor अच्छा एक तो key को आपने on कर दिया और उस inductor के अंदर आपने iron rod को भी place कर दिया इस बात को ज़रा समझो अगर मैं आप से समझाने कोशिश करूँ इमाल नहीं मेरे पास inductor है let's suppose इसमें मैं place कर देता और जिस भी circuit में यहां पर मैंने इसको connect कर रखा है यहां पर जो key है इस key को मैं on कर देता हूं तो क्या घटनाए घटेंगी brightness के उपर क्या effect है यह बोला हूँ है तो अगर मैं brightness की बात करूँ तो brightness decreases जाहर सी बात है decrease तो हो नहीं है because as iron rod is inserted inductance increases जैसे आपने iron rod वहां पे insert कर द जाएगा दो जार solar कोशन था और detail answer आप यहां पर देख सकते हूं बढ़ते हैं आज के आखरी सवाल की ओर जहां आपसे बोला हुआ है कि बहीं एक inductor है जिसको मैंल से represent करते हैं समझ में आगे of inductance XL ठीक है is connected in series और उसमें bulb भी आपने connect कर रखा है चारी से बात एक AC का source तो ह हो गई होगा क्या भी बुलाओगा कि how brightness of the bulb change bulb का brightness कैसे बदलेगा अगर मालनों कि जो number of turns से inductor में उसको आप घटा देते हो अच्छा यह बड़ा अच्छा है और फिर आपने अगले पार्ट में समझाने है उनको कि जब आप iron rod को उसमें इंसर्ट कर दोगे तब किस तरीके सा brightness जो है और फिर आगे बुलाओगा कि capacitor of reactance जो है वो equal है xl के यानि कि xc is equal to xl ठीक है is inserted in series in this circuit justify your answer in each case को एक एक करके तीनों के इसका answer समझते हैं देखो पहले वाले case में क्या होगा increase कर जाएगा yes अगर आपने number of turns को जो है वो reduce कर दिया है तो जाहिर सी बात है आपका यह ईंक्रीज करेगा आप यह इंक्रीज क्या करेगा यह देख थे हैं brightness इंक्रीस करेगा देखो कैसे as number of turns decreases reduce क्योंकि तो आपने डिर्यूस करना है यह चीजित ध्यान biscuit न हरे हो लेकिन वहाँ पर brightness करेगा तो जैसे है आप यहां पहर टर्वैड्यूस कर दोगे तो होगा क्या क current जो है, वो increase करेगा, ठीक है, यह current देख रहा हो, यह increase कर गया, current increase कर गया, तो जाहिर सी बात है, फिर आपका brightness भी बढ़ जाएगा, ठीक है, question के अगले हिस्से में जो चीज पूछा हुआ है, उसका भी answer discuss कर लेते हैं, तो यहाँ पर आपसे बोला हुआ है, जैसे मैं आपसे इसका है था कि iron rod को insert करना है, इंडक्टर के अंदर, तो होगा क्या, इस case में brightness decrease करेगा, पीछे भी मैंने आपको समझाया है, कि जैसे rod insert करते हो, तो brightness decrease करता है, इसलिए, तो मैं जाए detail में जाऊंगा नहीं, और लास्ट की बोला हुआ है, कि a capacitor of reactance XC, जो है, वो XL के equal है, उ इसका जो PDF है, आपको description box में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से download करके, एक एक answer को अपने handwriting में, अपने सुंदर सुंदर handwriting में, अपने प्यारे handwriting में, note down कर सकते हैं, चलिए, यह जो slides थे, यहाँ पे मेरा साथ था आपके साथ, यानि मैंने सारे questions को समझाया है, बट इस slide पे आपको सारे questions के answer खुड attempt करने हैं, और सारे वुचे comment box में attempt करेंगे, मिलता अगले वीडियो में, जाहेंड,